जोहार नमस्कार रादाब रामगड़ विधान सभाथ छेत्र में आज हम लोग है और रामगड़ विधान सभाथ चुना में रामगड़ से क्या योगदान ये लोग देंगे और रामगड़ की मुख समय स्वागत है अपका धन्यवाद इस चैनल के माध्यम से मुझे दो सब् में चुनाव होना है और ये छेत्र जो रहा है हमेशा किसी एक खास पार्टे का एक लंबे अर्से से रहा है तो यहां पर आप लोग किस परकार का चुनोती का सामना कर रहे हैं किसी परकार का चुनोती का सामना नहीं कर रहे हैं हम लोग डट के मुकाबला कर रहे हैं और जि वी केसिस ने सिद्ध कर दिया कि जारखंड की राजनिती में टाइगर जाराम मातों का कोई जोड नहीं है अजारी बाग लोगसभा की बात करें गेडी लोगसभा की बात करें राची लोगसभा की बात करें धन्माद लोगसभा की बात करें चत्रा लोगसभा की बात करें लोगों ने वोट किया और आज जारखंड बने लगवग चोवीस वर्स हो गए और चोवीस वर्स में जारखंडियों को क्या मिला यह किसी से छिपा हुआ नहीं पंकर जी मैं आपसे पहली बार इंटर्वीव कर रहा है तो मैं आपके राजनीतिक केरियर के बारे में या राज जारखंड में ऐसे तो कहेंगे जारखंड चोवीस वर्स का हो गया और इस चोवीस वर्स में लगवग मैं 13-14 वर्सों से राजनीत कर रहा हूं जारखंड की राजनीति पहले मैं आम समाश सेवी के रूप में काम किया भावुलाल मरांडी जो जेवियम परटी था जिसका विले उनोंने बीजीपी में कर दिया पर हम लोग बीजीपी में नहीं गए और हम लोग कॉंगरेस में रहें पिछले बार हम कॉंगरेस के परव्प्रश्रियासी के कोई खारण से टिकट नहीं मिला पर जिसको भी मिला हम लोग उसको जिताने का काम की हैं पर जितने के बाद जो जंता के बीच में वादा की थी वो वादा पूरा नहीं हुआ कॉंग्रेस ने कही तरह से वादे किये कि किसानों का दो लाग तक कर्जमाफ करेंगे बिरोजगारों को बिरोजगारी भत्ता देंगे इवाओं को परतेक वर्स पांच लाग नोकरी देंगे किसानों को उनका हक अधिकार देंगे तरह तरह से वादे किये पर सभी वाद्दों में विफल सावित हुई जिसको लेकर हम लोग जनता के बीच में जहते थे और छोटे मुटे मुद्दों को लेकर हम लोग आंदुलन करते थे तो ये उनको बरदास नहीं हुआ और उन्होंने जन्मुद्दों को लेकर जम मुखर हुआ तो उन्होंने मुझे पाटी से निकाल दिया मुझे पाटी से निकालने के बाद फिर भी मैं सांत नहीं बैठा और किसान बेरोजगार संगर्स मुर्चा के कमिटी बनाई कमिटी बनाकर लोगों के बीच गया धरना, परदसन, आंदोलन किया उनके हाँ कधिकार की लड़ाई लड़ी और करीब मुझे पर 23 मुकद्वे दर्ज हुए आंदोलन के आज लगभग पाच वर्स हो गए चाड़े चार वर्स तो इस साड़े चार वर्स में और पीछे का मुटा मुटी मान के चलिए 10 वर्स साड़े 14 वर्स की राजनीत में 23 मुकद्वे दर्ज हुए जिसमें अभी वर्तमान में मेरे पर 13 मुकद्वे चल रहे हैं अज सभी आंदोलन से संबंदित हैं और जहां पर हम लोग खड़े हैं इस पर इस जमीन बचाने को लेकर भी हम लोग आंदोलन किये थे जमीन पर बाद में आएंगे पहले आप यह बताएंगे जारामगर्विधान सभा में जो इस बार चुना होना है क्या-क्या मुद्दे रहेंगे आप लोग के जेवी केसस के दौर है सरकार की नीतियां जो सरकार जारखंड में जेमें कॉंग्रेस की सरकार है जो जनता के बीच में मुद्दो को लेकर गई थी कि यह हमारी सरकार बनेगी तो परतेक वर्स पाच लाख लोगों को हम नोकरी देंगे बेरुजगारी भत्ता देंगे किसानों को उनको हक अधिकार देंगे आंगरबाडी सेवी का सही अदिदी को उनको मान दे बढ़ाएंगे पारा टीचर को अस्थाई करेंगे उनका मान दे बढ़ाएंगे सिपाही जो काफी इस राजिक सुरच्छा को लेकर सजग है उनलों को परमेंट करेंगे उनका मानेदे बढ़ाएंगे पर वो हर एक मुर्चे में जारखन सरकार विफल साबित हुई उनकी विफलताओं को जनता के बीच में लेके जाएंगे कि आपने पाच वर्सों में किसी को कोई रोजगार नहीं दिया और अभी आप चुनाव आया है तो आप उत्पाथ सिपाही की बाहले निकालकर विवाओं को जान ले रहे हैं अभी हाल फिलाल की दिनों में आप उत्पाथ सिपाही को लेकर 10 किलो मीटर की दोड जो 40 मिनेट में पूरा करना था उसमें करीब 10 लोग की जाने गई मैया योजना भी निकाल रही है जिसमें एक एक हजार देने की बात कर रहे हैं यह तो मा को सम्मान देने की बात नहीं हुई मा को सम्मान तब मिलेगा जब यहाँ पर मैलाएं मताईबाने सुरच्छित रहेंगे जितनी लूट हत्या डखेती जेमें कॉंग्रेस की सरकार में हुई उतनी लूट हत्या डखेती इससे पुर्व की सरकारे में कभी नहीं हुई थी प्रणाली चल रहा है कि लगातार एक्जाम ले लेना दोड ले लेना महिला पर सुपरवाईजर लोका एक्जाम का डेट निकाल देना और भी तरह तरह के परतिय होगी ता परिच्छाई कराना आप इसको किस रुप में देखते हैं सिर्फ चुनाओं जुमला अभी एक हजार रुपिया बोल रहे हैं कि हम दे रहे हैं यह पान सल तक कहां थे सरकार तो 2019 में बना था 2019 से ही चालू करते हैं कि हम सब माईय योजना सबको देंगे कोरोना था उस टेम बोल रहे हैं कोरोना में भी विफल रहे हैं कोरोना में भी भी फल रहे हैं जो सुविधाई मिलनी चाहिए थी आम जन को किसी को नहीं मिला लोग सडकों पर पैदल अपने घर आएं और सिर्फ पीट थपानी की बात करते हैं कि हमने एरोपलेन से लोगों को लाया 100-200 लोगों को लाया हुँगे पर जितनी जंता उनके क्रोना काल में पीडित असुशी अपेचित महसुस हुई और जिन्दगी जैसे तैसे काटे हैं कितने लोग की जाने गई यहां जार्खन में जितने भी अस्पताल थें वे अस्पतालों में वहां दवाईयां नहीं थी ब परतवान में भी आप जा किसी भी सरकारी अस्पताल में आप जाईए आपको वहाँ दवा भी नहीं मिलेगा ना बेड मिलेगा और ना डॉक्टर मिलेगा यह चीकित सब विवस्था है अच्छा अभी राजनितिक पार्टियों में खल भलहाट सी मज़ कही है बहुत सारे बड़े-पूरो मुख मंतरी है जातर वीजेपी में है और भी है जमीन खेसक चुकी है यह पने बचाने के लिए बीजेपी में गए हैं और बीजेपी में जाने के बाद भी कोई मान समान नहीं मिलेगा आना वो यह लोग चुनाव जितने जा रहे हैं जारखंड में यहां की जनता समझ चुकी है कि हम लोगों को अब जो है सिर्फ और सिर्फ एक ही नाम टैगर जाराम महतो परास्था जताते हुए उनको वोट करेंगे और जारखंड का मुख मंतरी टैगर जाराम महतों को बनाएंगे माय माटी की बात करता है और अब भी उससे संगठन में है तो क्या लगता है कि आप माय माटी की लडाई में सफल हो पाएंगे निशित रूप से हम लोग आज तक जितने भी आंजोलन किये हैं चाहिए वो रामगर सनिच्रा हाट बजार बचाने को लेकर हो वहाँ पर भी हम लोग ने जमीन लगभग गारा एकड़े की डिसमीन को बचाया है और उस जमीन के लड़ाई लगभग हम लोग तेरा चौदा वर्षों से लड़ रहे हैं और अभी तक सुरच्छीत है